हिंदू धर्म में हर व्यक्ति के लिए श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान काफ़ी अनिवार्य कर्म बताए गए हैं। हर साल आपको पितरों की शांति के लिए ये कार्य करने ही चाहिए। इन कार्यों को करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, जिससे हमें सुख समृद्धि का आशीर्वाद हमें प्रदान करते हैं। इस बार श्राद्ध पक्ष 10 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक रहेगा। महाभारत के अनुशासन पर्व में भीष्म पितामह ने युधिष्ठिर को श्राद्ध के संबंध में विस्तार पूर्वक बताया है। भीष्म ने युधिष्ठिर को बताया है कि किस तिथि में श्राद्ध करने से उसका क्या फल प्राप्त होता है। आइए जानते हैं तिथि के अनुसार श्राद्ध करने से क्या फल प्राप्त होता है। भीष्म पितामह ने युधिष्ठिर को बताया था कि जो व्यक्ति प्रतिपदा तिथि पर पितरों का श्राद्ध करता है, उसे बहुत ही सुंदर और सुयोग संतान को जन्म देने वाली पत्नी मिलती है। जो व्यक्ति द्वितीया तिथि पर पितरों का श्राद्ध करता है, उसके घर में योग्य कन्याओं का जन्म होता है, जो कुल का नाम रोशन करती हैं। महाभारत में लिखा गया है कि तृतीया तिथि पर श्राद्ध करने से घोड़े मिलते हैं। जो व्यक्ति चतुर्थी तिथि पर श्राद्ध करता है, उसे बहुत से छोटे छोटे पशु जैसे भेड़ बकरियों से लाभ मिलता है। पंचमी तिथि पर जो व्यक्ति श्राद्ध करता है, उसे योग्य पुत्र की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति षष्ठी तिथि पर श्राद्ध करता है, उसे आकर्षण और तेज में बुद्धि होती है, यानी सभी लोग उसकी बात को आसानी से मान जाते हैं। सप्तमी तिथि के दिन श्राद्ध करने से खेती में लाभ होता है। अष्टमी तिथि को श्राद्ध करने से बिजनेस में लाभ होता है। जो व्यक्ति नवमी तिथि को श्राद्ध करता है, उसे खुर वाले पशु जैसे घोड़े और खच्चर आदि से लाभ मिलता है। महाभारत के अनुसार दसवीं तिथि पर श्राद्ध करने से गायों से फायदा मिलने के योग बनते हैं। श्राद्ध की एकादशी तिथि को इंदिरा एकादशी कहते हैं। इस दिन श्राद्ध करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है और योग संतान का जन्म होता है। बारहवीं तिथि पर यानी कि दस द्वादशी तिथि को श्राद्ध करने से बहुमूल्य धातु जैसे सोना चांदी में वृद्धि होती है। त्रयोदशी को श्राद्ध करने से समाज में मान सम्मान मिलता है। चतुर्दशी तिथि पर उसी व्यक्ति का श्राद्ध करना चाहिए जिसकी अकाल मृत्यु हुई हो, जैसे कि किसी दुर्घटना में या किसी शस्त्र के द्वारा। श्राद्ध पक्ष की अंतिम तिथि को सर्वपितृ अमावस्या कहते हैं। इस दिन श्राद्ध करने से मनुष्य की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मेरी यही प्रार्थना है कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। चलती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में। जानकारी पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। चलती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।